नमस्कार, सबा शाहिद शेख के साथ चार का चक्रव्यूह देख रहे हैं आप। नेता हो या अपराधी, आतंकी हो या जिहादी, जो भी गलत करेगा वो चक्रव्यूह के चक्र से नहीं बचेगा। उनके कारनामों को एक्सपोज करूंगी, पूरी डिटेल में इनके गुनाहों की फेरिस्त खोलूंगी। तो चलिए बताते हैं आज के वो कुछ नाम जो चक्रव्यूह के चक्र में आ गए। वो है माफिया Atiq की पत्नी Shaista और अशरफ की पत्नी Zainab. दूसरी खबर में बात तिरंगा का अपमान करने वाले उपद्रवियों की। तीसरी खबर में बात Rakesh Tikait की। चौथी खबर में बात Seema Haider की। सबसे पहले बात Shaista और Zainab की। Atiq अहमद और अशरफ के वकील Vijay Mishra की गिरफ्तारी के बाद एक बार फिर shaishta parveen और Zainab की चर्चाएं तेज हो गई है। दावा है कि पुलिस और stf की टीम ने जिस जगह से Vijay Mishra को गिरफ्तार किया, वहां Atiq के परिवार की एक महिला भी मौजूद थी। आशंका जताई जा रही है कि वो महिला Shaista या Zainab में से कोई एक हो सकती। पुलिस सूत्रों ने दावा किया कि Vijay Mishra Lucknow के जिस होटल में महिला से मिलने आया था वो Shaista या Zainab हो सकती है। आशंका है कि मुकदमे जोड़ने के लिए पैसे की कमी के चलते Atiq की बेनामी संपत्तियों की डील की जा रही है। मालूम हो कि Shaista और Zainab Atiq की बहन आयशा नूरी और परिवार के सदस्यों के साथ तीन महीने से ज्यादा वक्त से फरार है। सूत्रों के मुताबिक जब stf और पुलिस की टीम ने Lucknow के होटल से Vijay Mishra को गिरफ्तार किया, उसके तुरंत बाद बुरके में एक महिला और उसका साथी निकला और फिर लापता हो गया। अगर जरा सी चूक नहीं होती तो रंगे हाथों पकड़ी जाती Shaista या Zainab. उधर पुलिस ने अब इस पर जांच शुरू कर दी है कि Vijay Mishra के साथ जो महिला थी वो आखिर थी कौन। आपको बता दें कि उमेश पाल हत्याकांड में माफिया Atiq अहमद के वकील और वंचित आरोपी Vijay Mishra को गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस उपायुक्त नगर दीपक भूकर ने बताया कि उमेश पाल हत्याकांड में वंचित मिश्रा को धूमनगंज थाने की पुलिस ने गिरफ्तार किया। उन्होंने बताया कि मिश्रा के खिलाफ भारतीय दंड संहिता आईपीसी, विस्फोटक पदार्थ अधिनियम, आपराधिक कानून संशोधन अधिनियम और अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम के तहत कई मुकदमे दर्ज हैं। पुलिस सूत्रों के मुताबिक मिश्रा को Lucknow के एक होटल के बाहर से गिरफ्तार किया गया और उसके खिलाफ आगे की विधिक कार्रवाई की जा रही है। वहीं बसपा विधायक राजू पाल हत्याकांड के मुख्य गवाह उमेश पाल और उसके दो सुरक्षा कर्मियों की 24 फरवरी को दिन दहाड़े गोली मारकर हत्या कर दी गई। मामले के मुख्य आरोपी Atiq अहमद और उसके भाई अशरफ की अप्रैल में एक अस्पताल के बाहर गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। वहीं मामले में शामिल अन्य आरोपी Atiq की पत्नी shaishta parveen और दो शूटर लगातार अभी भी फरार चल रहे हैं। दूसरी खबर में बात तिरंगा का अपमान करने वाले उपद्रवियों की।
Jharkhand के पलामू में muharram के जुलूस के दौरान राष्ट्रीय ध्वज से छेड़छाड़ करते हुए उसमें अशोक चक्र की जगह तलवार छाप दिया गया था। साथ ही उर्दू में भी कुछ लिख दिया गया था। इस मामले में पुलिस ने 18 लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया है। दरअसल ये घटना राज्य की राजधानी रांची से लगभग 175 किलोमीटर दूर चैनपुर पुलिस थाना क्षेत्र की है। शिया मुस्लिमों के मनाए जाने वाले muharram पर ताजिया निकाला गया और ये जुलूस शाहपुर, कल्याणपुर और कंकारी जैसे इलाकों से होकर गुजरा। इस जुलूस में बज रहे डीजे के साथ चल रहे कुछ लोगों के हाथ में तिरंगा जैसा झंडा भी था। इस झंडे में बाकी सब कुछ राष्ट्रीय ध्वज की तरह था, लेकिन बीच में अशोक चक्र गायब था। अशोक चक्र की जगह उर्दू में कलमा लिखा हुआ था और उसके नीचे तलवार का चित्र बना हुआ था। आसपास के लोगों ने इस तिरंगे की फोटो खींच ली। अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक एएसपी ऋषभ गर्ग ने कहा कि जुलूस के दौरान डीजे बजाया गया और राष्ट्रीय ध्वज लहराया गया। हालांकि इसका वीडियो वायरल हुआ तो लोगों ने देखा कि तिरंगा के साथ छेड़छाड़ की गई है और उसमें अशोक चक्र की जगह तलवार का चित्र बनाया गया। इसके बाद पुलिस ने जांच शुरू की। एएसपी गर्ग ने कहा कि अशोक चक्र के जगह पर उर्दू में कुछ शब्द लिखे थे और नीचे तलवार का निशान था। इस मामले में 13 नामजद लोगों सहित 18 लोगों के खिलाफ राष्ट्रीय गौरव अपमान निवारण अधिनियम के तहत प्राथमिकी दर्ज की गई है। हालांकि इसको लेकर भाजपा नेताओं ने Jharkhand सरकार को घेरना भी शुरू कर दिया है। Jharkhand भाजपा के नेता दीपक प्रकाश ने इस पर ट्वीट कर नाराजगी जताई। वहीं भाजपा नेता दिनेश आनंद गोस्वामी ने इसे तुष्टीकरण की राजनीति का खतरनाक खेल बताया था। दीपक प्रकाश ने ट्वीट में लिखा कि पलामू जिले में muharram जुलूस में राष्ट्रीय ध्वज के साथ छेड़छाड़ का मामला अत्यंत दुर्भाग्यपूर्ण है। तिरंगा झंडा में अशोक चक्र हटाकर उर्दू शब्द लिखना संविधान के खिलाफ है और हमारे राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का अपमान। आखिर हेमंत राज में ऐसी देश विरोधी ताकतें कैसे मजबूत हो रही हैं? तीसरी खबर में बात Rakesh Tikait की। Farrukhabad में मूंगफली लदे ट्रैक्टर रोके जाने पर भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता Rakesh Tikait का गुस्सा भड़क उठा। उन्होंने BJP की डबल इंजन सरकार पर जबरदस्त हमला बोला। Rakesh Tikait ने कहा कि मूंगफली लदे ट्रैक्टर को रोककर किसानों को नुकसान पहुंचाया जा रहा है। उन्होंने किसानों की आय दुगनी करने वाली सरकार के दावे पर सवाल उठाए। Rakesh Tikait ने कहा कि बरसात का मौसम चल रहा है, बरसात में ज्यादा देर रुकने से फसल नम हो जाएगी। नम फसल नहीं बिकने से किसानों को आर्थिक क्षति होगी। आपको बता दें कि पुलिसकर्मियों ने सड़क बंद कर रखा है। सड़क बंद होने की वजह से गाड़ियों की लंबी लाइन लग गई। किसानों का ट्रैक्टर भी जाम की चपेट में आ गया। ट्रैक्टर पर मूंगफली की लदी हुई बोरियां जाम में फंसे किसानों का आरोप है कि दूसरी सवारी गाड़ियों को जाने दिया जा रहा है, सिर्फ मूंगफली लदी गाड़ियों को रोका जा रहा है। वहीं Rakesh Tikait ने ट्वीट पर वीडियो शेयर कर लिखा कि केंद्र सरकार किसानों की समृद्धि और आय दुगनी करने की बात करती है। दूसरी तरफ यूपी के Farrukhabad में मूंगफली लदे ट्रैक्टर और अन्य वाहन रोककर किसानों को नुकसान पहुंचाया जा रहा है। हालांकि वीडियो में सड़क पर खड़े अन्य किसानों को भी देखा जा सकता है। उन्होंने भी पुलिस वालों पर गाड़ियों को नहीं जाने देने का आरोप लगाया। किसानों का कहना है कि जलालाबाद मंडी ट्रैक्टर ले जा रहे थे। सड़क पर खड़े अन्य किसानों ने बताया कि देर तक वाहनों के खड़े रहने से फसल को काफी नुकसान पहुंचना तय है। भारतीय किसान यूनियन फसलों के लिए मोदी सरकार से एमएसपी को गारंटी कानून बनाने की मांग कर रहा है। हालांकि ये कोई नई बात नहीं है। किसानों के हितैषी बनने वाले टिकैत हमेशा सरकार पर निशाना साधते रहते हैं। टिकैत की जिंदगी का बस एक ही मकसद रह गया है कि कैसे सारी चीजों का दोष सरकार पर थोपे और खुद को किसानों का मसीहा साबित करके अपनी गंदी राजनीतिक रोटियां सेके। चौथी खबर में बात Seema Haider की। पाकिस्तानी महिला Seema Haider का परिवार राशन के लिए तरस रहा है। सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे वीडियो में परिवार का दर्द साफ झलक रहा है। सचिन के पिता नेत्रपाल के मुताबिक घर का राशन खत्म हो चुका है। पुलिस का घर पर हरदम पहरा रहता है। परिवार को भूखे मरने की नौबत आ गई है, इसलिए कमाने के लिए घर से बाहर जाने दिया जाए। घर में कमाने वाले हम दो लोग हैं। वायरल वीडियो में Seema Haider के ससुर नेत्रपाल शासन प्रशासन से गुहार लगाते हुए नजर आ रहे हैं कि परिवार राशन के लिए तरस रहा है, परिवार खाने के लिए तरस रहा है, उन्हें घर से बाहर काम करने के लिए जाने दिया जाए। घर का राशन सारा खत्म हो चुका है, उनका परिवार भूखे मरने की कगार पर आ गया है। वहीं Seema Haider ने भारतीय नागरिकता के लिए भी सरकार से अपील करते हुए पत्र लिखा है। आपको बता दें कि पाकिस्तान की Seema Haider की दोस्ती भारत के सचिन से पबजी खेलने के दौरान हुई थी। दोनों के बीच दोस्ती जल्द प्यार में बदल गई। प्रेमी के लिए Seema Haider पाकिस्तान से चार बच्चों को लेकर नेपाल के रास्ते अवैध तरीके से भारत पहुंच गई। greaternoida में रहने की जानकारी होने पर पुलिस ने Seema Haider, उसके प्रेमी सचिन मीना और पिता को गिरफ्तार कर लिया था। तीन दिन जेल में बिताने के बाद शर्तों पर अदालत से जमानत मिल गई। कहा गया कि जांच होने तक Seema Haider सचिन के एड्रेस पर ही रहेगी। घर से बाहर जाने पर पुलिस और कोर्ट को जानकारी देनी होगी। हालांकि हर पहलुओं से Seema Haider की एजेंसी अभी जांच कर रही। सीमा के जासूस होने का एंगल भी खंगाला जा रहा है। हालांकि Seema Haider के जासूस होने का अभी तक कोई भी प्रमाण नहीं मिला। Seema Haider के परिवार ने मीडिया से दूरी बना ली है। उन्होंने गेट पर एक नोटिस भी चस्पा किया है। फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।